तो दोस्तों Pluspoint के Youtube के वीडियोस में आपका स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है Niket Shah. दोस्तों हम लोग ने एक नया सीरीज़ चालू किया है Python programming in Hindi for beginners करके। इस सीरीज़ में Python programming का इस्तेमाल कैसे किया जाता है पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। ये सीरीज़ को देखने के लिए आपको खाली Youtube में जाना है। Youtube में Niket Shah plus नाम की चैनल के अंदर जाना है, उसके प्लेलिस्ट में जाना है। प्लेलिस्ट में जाने के बाद Python in Hindi for beginners करके एक सीरीज़ बनाई गई है, आप उसमें जा सकते हैं। उसके अंदर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे फ़िलहाल दो ही वीडियो आपको नज़र आ रहा है।
हेलो दोस्तों, Pluspoint के Youtube के वीडियोस में आपका स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है Niket Shah.
धीरे धीरे हम लोग जितने भी वीडियोस पोस्ट करते जाएंगे इसी के नीचे आते जाएंगे और ये पूरी लिस्ट आप आसानी से एक्सेस कर सकते हैं, जिसकी वजह से आप टॉपिक वाइज टॉपिक हर एक चीज़ को पढ़ सकते हैं।
दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है what is Python. Python को शुरुआत करने से पहले मैं बता देता हूँ कि आप में से कई सारे लोग मुझसे जुड़े हुए हैं इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रिकल के माध्यम से, और आपके
तो चलिए आज के टॉपिक की शुरुआत करते हैं। तो चलिए दोस्तों, अभी हम लोग ने Python तो इंस्टॉल कर दिया है, साथ ही साथ PyCharm को भी इंस्टॉल कर लिया है। अभी हम लोग एक्सेस करके देखते हैं, Python को चला कर देखते हैं और कुछ छोटे मोटे प्रोग्राम्स को भी बना कर देखेंगे। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, आपको दोनों तरीके बताने वाला हूँ। एक कहता है CMD, जो कि हमारा कमांड प्रॉम्प्ट मोड है। तो यहाँ पे हमारा कमांड प्रॉम्प्ट मोड अभी जो ये पाथ दिखा रहा है वो मेरे सिस्टम का पाथ है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ Python P Y T H O N और एंटर दबाता हूँ तो आप देख सकते हैं कि Python 3.8.5 वर्जन जो है चालू हो चुका है, यानी कि ये Python प्रोग्राम जो है वो रन हो चुका है इन शॉर्ट। ठीक है, तो ये जो है वो कमांड लाइन के ज़रिए उसको एक्सेस करने का तरीका है। आ, पहले मैं यहाँ पे छोटे-छोटे प्रोग्राम्स को बता देता हूँ, छोटी-छोटी चीज़ें जो है इंपॉर्टेंट चीज़ें है वो बता देता हूँ। उसके बाद में PyCharm को भी हम लोग इस्तेमाल करना सीखेंगे। ठीक है, तो सबसे पहला जो मैं यहाँ पे स्टेप आपको बताने जा रहा हूँ वो है इंटीजर। अभी आप भी नए प्रोग्रामर हो और मेरी जिम्मेदारी बनती है कि आपको एकदम बेसिक से चालू करूँ, इसकी वजह से मैं सबसे पहले यहाँ पे लिखता हूँ ए। तो ए जो है वो एक प्रकार का एक बॉक्स ले लिया जिसको हम लोग बोलते हैं वेरिएबल, यानी कि programming language में ए को एक वेरिएबल के नाम दे दिया। ठीक है, मैं बोलता हूँ कि भाई ए जो है उसकी वैल्यू है 20। ठीक है, तो ये 20 क्या है जिसको हम लोग बोलते हैं इंटीजर, यानी कि ए की वैल्यू मैंने सेट किया है 20। ठीक है, एंटर दबा दिया तो उसके दिमाग में उसे डाल दिया ए जो है वो 20 है। ठीक है, अभी मैं उसको पूछता हूँ भाई ए क्या है, एंटर दबाता हूँ तो वो बोलता है कि 20 है। करेक्ट, ये समझ में आया। उसी प्रकार से अभी समझो मैं वैल्यू में कुछ चेंजेस करना चाहता हूँ, A is equal to A into sorry into A. ठीक है, तो ए की जो वैल्यू है वो ए इंटू ए है। ओके, मैंने एंटर दबाया था, उसने वो हिसाब से वैल्यू दिमाग में डाला। अभी मैं बोलता हूँ ए क्या है, तो ए की वैल्यू है 400। तो ये 400 कैसे आया, क्योंकि ए इंटू ए यानी कि 20 इंटू 20 यानी कि होता है 400। तो इस तरीके से ए की वैल्यू जो है उसने मुझे 400 बताई। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से कैलकुलेशंस हो रहा है। ये तो छोटा मोटा मैंने नमूना बताया, कई करोड़ों अरबों का कैलकुलेशन एक झटके में हम लोग Python के ज़रिए करवा सकते हैं। दूसरी चीज़ इसमें समझने के लिए वो है स्ट्रिंग। स्ट्रिंग जो है, अभी ये स्ट्रिंग कमांड है, इसके अंदर मैं कुछ लिखना चाहता हूँ तो स्ट्रिंग इज इक्वल टू मैं समझो इन्वर्टेड कॉमा में लिखता हूँ यहाँ पे हेलो वर्ल्ड। ओके, तो ये स्ट्रिंग वैल्यू एंटर दबा दिया, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा भाई स्ट्रिंग क्या है, तो ये दिखाएगा कि हेलो वर्ल्ड है। ओके, स्ट्रिंग जो है वो एक प्रकार का हेलो वर्ल्ड, यानी कि स्ट्रिंग की वैल्यू मैंने दिया है हेलो वर्ल्ड, तो स्ट्रिंग क्या है, तो हेलो वर्ल्ड है। क्लियर है इतना? इसी प्रकार से एक और एक चीज़ जो आपको समझ नहीं पड़ती है वो है प्रिंट। ओके, तो यहाँ पे प्रिंट मैंने लिखा है। प्रिंट को कैसे इस्तेमाल किया था, हालांकि इसको और हम लोग PyCharm के अंदर इस्तेमाल करेंगे तो ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ में आएगा, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ इसमें ब्रैकेट्स का प्रयोग होता है और इन्वर्टेड कॉमा का प्रयोग होता है। तो मैं लिखता हूँ प्रिंट और यहाँ पे लिखता हूँ my name is Niket. Okay, तो मैंने यहाँ पे इस तरीके से लिया है प्रिंट, ब्रैकेट मैंने चालू किया, इन्वर्टेड कॉमा में लिखा my name is Niket, inverted comma complete, bracket complete. Okay, अभी जैसे ही मैं एंटर दबाऊंगा तो directly my name is Niket लिख कर आ गया। स्ट्रिंग और प्रिंट के बीच में डिफरेंस समझ में आया? प्रिंट जो कमांड इस्तेमाल होता है उसको हम लोग बोलते हैं आउटपुट इंफॉर्मेशन। प्रिंट किस लिए होता है, तो आउटपुट का इंफॉर्मेशन देने के लिए होता है। प्रिंट कमांड का इस्तेमाल आउटपुट का इंफॉर्मेशन देने के लिए होता है। ठीक है, ये कमांड बहुत बहुत ही ज़्यादा यूज़ होने वाला है आपको आगे चल के, इसके लिए मैंने प्रिंट कमांड के बारे में बताया। स्ट्रिंग कमांड जो है वो जब भी आप स्ट्रिंग लिखोगे तभी जाके वो उसकी जो चीज़ें अंदर आपने लिखी हुई रहेगी वो दिखाएगा। अच्छा, और एक चीज़ इसमें कर सकते हैं, प्रिंट, ओके, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ स्ट्रिंग, इन्वर्टेड कॉमा इसमें नहीं दिया क्योंकि स्ट्रिंग जो है वो अलग से वैल्यू मैंने उसके डिफाइन की है इस वजह से, और एंटर दबाता हूँ तो देखिए स्ट्रिंग के अंदर जो लिखी चीज़ है हेलो वर्ल्ड वो मुझे दिखा रहा है। लेकिन अगर आप ध्यान से देखोगे तो स्ट्रिंग और प्रिंट करके जो स्ट्रिंग लिखा है इन दोनों में डिफरेंस आपको कुछ दिख रहा है? अगर आप हेलो वर्ल्ड को ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा में है और यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये आउटपुट डिक्लेयर कर रहा है। आउटपुट यानी कि ये जो मेन चीज़ है उसको डिक्लेयर कर रहा है, जबकि स्ट्रिंग जो है वो पूरी की पूरी चीज़ आपको नज़र आ रही है यहाँ पे। तो ये दोनों में डिफरेंस है। ये जो इसको हम लोग बोलते हैं कैरेक्टर और ये बोलते हैं आउटपुट। इसको ये जानता है कि ये चीज़ है, जबकि ये जो है वो स्ट्रिंग की वैल्यू यहाँ पे प्रिंट करवाने का काम करेगा। तो ये दोनों में डिफरेंस है। इसी प्रकार से समझो मैं यहाँ पे लिखता हूँ प्रिंट और ए, ए की वैल्यू पहले से डिफाइंड है 400। समझ में आ रही है बात? क्योंकि यहाँ पे हम लोग ने 400 लिया था वो हिसाब से यहाँ पे आ गई। तो ये जो एक छोटा सा प्रोग्राम है जो आपको चीज़ मतलब ये ये आप प्रोग्रामिंग ही कर रहे हैं अभी जो मैं बता रहा हूँ, बहुत ही सिंपल चीज़ है, अगर ध्यान से एक बार करोगे तो आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। इसी प्रकार से अभी PyCharm में हम लोग करके देखते हैं। इसको मैं क्लोज कर देता। अच्छा, क्लोज यहाँ पे मैंने डायरेक्ट किया, वैसे नहीं करना है, आपको एग्जिट कमांड के ज़रिए करना है। ये गलती हो गई मेरी। यहाँ पे आपको लिखना है एग्जिट करके कॉलन स्टार्ट और कॉलन कंप्लीट, इस तरीके से एग्जिट करना है। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले जानकारी के लिए बता दूं, हम लोग ने कई सारे Online Courses चालू कर दिए, जैसे कि AutoCAD है, mobile repairing, laptop repairing, web designing, programming, computer networking, advance Excel जैसे कई सारे अनगिनत कोर्सेज चालू कर दिए। ये सब कोर्सेज करने के लिए केवल मोबाइल में एक ऐप डाउनलोड करना है, Pluspoint Training, जो कि गूगल प्ले स्टोर से आपको मिल जाएगा। अगर आप लैपटॉप या कंप्यूटर सीखना चाहते हो तो W W W dot plus point online.
डॉट कॉम ये Website में विजिट करके आप आसानी से Online Courses सीख सकते हो। अधिक जानकारी के लिए जो मेरा Whatsapp नंबर आपको यहाँ पे दिख रहा है, इस पर केवल हाई का मैसेज डाल दीजिए तो आपको पूरी जानकारी Whatsapp के माध्यम से मैं आपको भिजवा दूंगा। ओके, अभी यहाँ पे PyCharm मैंने चालू किया है और बाय डिफ़ॉल्टली यहाँ पे हम लोग ने एक फोल्डर बनाया था फर्स्ट प्रो करके। आपको याद रहेगा जब भी PyCharm इंस्टॉल किया था तभी ये चीज़ यहाँ पे आई थी, करेक्ट। तो यहाँ पे राइट क्लिक करूँगा मैं और यहाँ पे न्यू में जाता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ Python फाइल। यहाँ पे एक नई फाइल बनाने की कोशिश कर रहा हूँ जिस जो Python फाइल रहेगी जिसका नाम है समझो फर्स्ट, ओके, और एंटर दबाता हूँ। <clears throat> जैसे ही मैंने फर्स्ट करके एंटर दबाया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो है फर्स्ट जो है वो यहाँ पे दिख रहा है। ओके, मैं सबसे पहला प्रोग्राम इसके अंदर रन करने की कोशिश करता हूँ। मैं सबसे पहले ही लेता हूँ प्रिंट। ये प्रिंट कमांड बहुत ही फेमस है। जैसे मैं प्रिंट लिखता हूँ ना, इसके नीचे ऑलरेडी लिख के रहता है, वैल्यूज़ दे सकते हैं, शेप्स दे सकते हैं, एंड फाइल फ्लैश जो भी आप देना चाहिए यहाँ पे देख सकते हैं। मैं इस पर क्लिक कर दूंगा ना तो ऑटोमेटिकली देखो ब्रैकेट्स हमारे लिए देख के रहेंगे, क्योंकि यहाँ पे ऑब्जेक्ट वैल्यू जो है वो ब्रैकेट के अंदर रहता है, ठीक है। फिर यहाँ पे लिखता हूँ भाई I am Niket, ठीक है, इस तरह से दिया और मैंने बस एंटर दबा दिया, ठीक है। अब इसको रन कैसे करते हैं? अभी Python जो मैंने कमांड प्रॉम्प्ट के अंदर दिया था, एंटर दबा दिया तो डायरेक्टली उसकी वैल्यूज़ दिखा दी थी, लेकिन यहाँ पर रन करने के लिए राइट क्लिक करना है और रन फर्स्ट। फर्स्ट क्या है तो ये फाइल का नाम है, तो उसको रन कर सकते हैं आप यहाँ पे। जैसे ही रन किया तो यहाँ पे दिखा रहा है I am Niket, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ से भी आप उसको रन करवा सकते हैं, ये भी वही ऑप्शन है। यहाँ पे राइट क्लिक करके भी रन करवाएंगे तो भी चलेगा। इसी प्रकार से अगर मैं स्ट्रिंग करता हूँ, स्ट्रिंग इज इक्वल टू, मैं यहाँ पे वैल्यू देता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ एच एच एच, समझो मैं अभी ज़्यादा टाइम पास नहीं करना चाहता इसलिए, और यहाँ पे लिखता हूँ प्रिंट, ओके, प्रिंट की वैल्यू जो देता हूँ यहाँ पे स्ट्रिंग, यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा देने की ज़रूरत नहीं है, ओके, एंटर। अभी मैं इसको रन करवाता हूँ तो आप देख सकते हैं I am Niket, ये जो पहले का आया, और एच एच जो है वो स्ट्रिंग का वैल्यू आया। इसी प्रकार से जो मैं एक ही चीज़ बताई थी, समझो यहाँ पे a is equal to twenty ऐसा मैंने वैल्यू दिया है, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ प्रिंट, ओके, यहाँ पे मैं लिखता हूँ ए, ओके, एंटर। तो अभी यहाँ पे समझो रन करवा के देखते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ट्वेंटी, तो ये ट्वेंटी कहाँ से आया, तो इसकी वैल्यू जो है ए की जो डिफाइन करी थी वो यहाँ पे आपको नज़र आ रही है। तो इस तरीके से मतलब काफ़ी कम लाइन में आपका प्रोग्राम डेवलप भी हो सकता है और काफ़ी बढ़िया तरीके से कोई भी एरर मैसेज वगैरह रहेगा तो आपको यहाँ पे नज़र आएगा। तो इस तरीके से आप कोई भी चीज़ जो आपको बनानी है वो यहाँ पे आप डेवलप कर सकते हैं। चलिए और एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ। अभी यहाँ पे आपको इन्वर्टेड कॉमा दिया था, किसी के बारे में ये आएगा, किसी के ख्याल कि यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा नहीं देंगे तो क्या होगा, तो चलिए देख ले।
ओके, मैंने एंटर दबाया, अभी मैं रन करता हूँ तो देखिए यहाँ पे क्या आ गया, एरर नेम। ये एरर आ रहा है। क्यों एरर आ रहा है? क्योंकि यहाँ पे आपने इन्वर्टेड कॉमा नहीं दिया है, ठीक है। उसको मालूम नहीं है क्या चीज आपने लिखा हुआ है प्रिंट के अंदर, उसको इन्वर्टेड कॉमा देना जरूरी है। अब देख सकते हैं अभी इन्वर्टेड कॉमा मैं दे रहा हूँ तो कलर भी उसका चेंज हो गया है। ओके, एक मिनट, यहाँ पे एंटर दबा दिया, कलर भी उसका चेंज हो गया और यहाँ पे रन करके देखते हैं तो देखिए आ गया, ठीक है। तो मतलब काफ़ी सारी चीज़ें आपको इसमें समझ में आएगी। इसमें यूज़र से हम लोग इनपुट भी करवा सकते हैं, वेबसाइट्स भी डेवलप कर सकते हैं, कई सारी चीज़ें हम लोग इससे बना सकते हैं। तो धीरे धीरे करके आगे हम लोग बढ़ते जाएंगे तो आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आएगा। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, अगले टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। पसंद आ रहेगा दोस्तों, Online Courses के बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो मेरा Whatsapp नंबर है जिस पे आप मैसेज भेज सकते हो। दोस्तों अगर आप नए हैं चैनल के ऊपर तो Subscribe का बटन दबा के बेल का आइकॉन दबा दीजिए ताकि मेरे जो भी नए वीडियोस आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक और Share करना ना भूले वीडियो को, और कमेंट में ज़रूर लिखिए कि अगला वीडियो आपको कौन सा चाहिए या ये वीडियो आपको कैसा लगा। चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.